कांग्रेस तो हमेशा खत्म थी, युवाओं के साथ में झूठ, महिलाओं के साथ में अत्याचार, जो झूठे वादे करके पिछली बार सत्ता के अंदर आई। बीजेपी आ जाएगी तो हमारी योजनाएं बंद कर देगी। जयपुर Rajasthan के अंदर कमल खिलाएंगे, जिसमें जोटवाड़ा भी होगा।
Bagru Vidhansabha क्षेत्र से बीजेपी की तरफ से युवा चेहरा कह सकते हैं Kailash Verma जी को टिकट दिया गया है, उनके ऊपर इस बार दोबारा से उम्मीद जताई गई है। हमारे साथ Kailash Verma जी हैं, इनसे जानना चाहेंगे, एक युवा चेहरा है आप और बगरू क्षेत्र में फिर दोबारा से आपको टिकट दिया गया है, आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी की जो निष्ठा है और उसमें एक परिवर्तन का मार्गदर्शन दिखता है, गांव गरीब किसान को साथ में लेके जो पार्टी चलती है, उस पार्टी के पूरे विश्व में एक नंबर की पार्टी है। 21 करोड़ से ज़्यादा सदस्य हैं उस पार्टी के। हमारे नेता और देश के यशस्वी प्रधानमंत्री और विश्व के लोकप्रिय नेता माननीय प्रधानमंत्री जी, शीर्ष नेतृत्व के द्वारा, प्रदेश नेतृत्व के द्वारा मेरे ऊपर नई Bagru Vidhansabha क्षेत्र के लाखों कार्यकर्ताओं के ऊपर तीसरी बार भारतीय जनता पार्टी ने विश्वास जताया है। इस विश्वास को हम खरा उतरते हुए जो पार्टी की पंच निष्ठा है उसको भी पूरा करेंगे और उनके विश्वास को इतना मजबूती प्रदान करेंगे कि आने वाले समय के अंदर जो एक बहुत बड़ा बड़ी माला बनेगी Rajasthan की, जिसके अंदर Bagru Vidhansabha का भी एक बड़ा फूल होगा और इसको निष्ठा के रूप में, जीत के रूप में, लाखों कार्यकर्ताओं की एक जिज्ञासा के रूप में परिवर्तन करते हुए जो पिछली बार हल्की बारी थोड़ी बहुत कमी रह गई थी, उस कमी को पूरा करते हुए एक बहुत अच्छे अंतराल से कांग्रेस को हम यहाँ से हमेशा के लिए, क्योंकि कांग्रेस तो हमेशा ख़त्म थी, पिछली बार बहुत सारा थोड़ा ध्रुवीकरण रहा वोटों का, इधर उधर वोटों के जाने की वजह से कांग्रेस पार्टी सत्ता में आई थी। सत्ता में आने के बाद में पूरे Rajasthan के साथ में जिस तरीके का लूट, युवाओं के साथ में झूठ, महिलाओं के साथ में अत्याचार, किसानों के साथ में जिस तरीके का उन्होंने धोखेबाजी की, ये किसी से छुपा हुआ नहीं है। और उन्हीं मुद्दों के ऊपर जो हमारा प्रदेश स्तरीय संगठन तय करके शीर्ष नेतृत्व तय करेगा, उन सभी मुद्दों को लेके हम चुनाव के अंदर जाएंगे और चुनाव में जाते हुए जो प्रदेश नेतृत्व ने, शीर्ष नेतृत्व ने विश्वास जताया उसको पूरा करेंगे।
बिल्कुल, अगर बगरू की अगर बात किया जाए तो बगरू में इस समय गंगा देवी कांग्रेस की विधायक हैं, उनके काम को लेके अभी कांग्रेस का कहना है कि इस बार हम सरकार रिपीट करेंगे और हमारे जो काम किए हैं हम काम के दम पे करना चाहेंगे, तो आप इसको किस रूप में देख रहे हैं?
देखिए, ये रिपीट की बात करते हैं, हम हमेशा कहते हैं कि हम इस कांग्रेस सरकार को डिलीट करेंगे जो झूठे वादे करके पिछली बार सत्ता के अंदर आई। रही बात विकास की बात, Bagru Vidhansabha क्षेत्र एक ऐसा राजधानी से सटा हुआ क्षेत्र है जिसके अंदर 2008 के अंदर भी कांग्रेस के यही विधायक थे और 2008 से 13, जिसको हम एक खाली लिफाफा बोल सकते हैं, 13 से 18 भारतीय जनता पार्टी की सरकार थी, वसुंधरा जी की सरकार थी और उसके अंदर शीर्ष नेतृत्व प्रधानमंत्री सम्माननीय मोदी जी का भी बड़ा विजन था। विजन इसलिए कह सकता हूँ, रिंग रोड बड़ा काम था, जगदीश गोनेर महाराज का मंदिर का बड़ा काम था, गोनेर रोड, आगरा रोड लाइटीकरण का और विद्युतीकरण का, सीवरेज का, नाले का, बड़े बड़े आरओबी का और बीसलपुर से लेके बगरू जो मेन कस्बा है नगर पालिका का, वहाँ बड़े हॉस्पिटल बनाने का, कॉलेज बनाने का, एसडीएम दफ्तर बनाने का, ये सारे काम भारतीय जनता पार्टी के चैनल के काम थे। और हमने इनको पूरी तरीके से मेहनत करते हुए चार साल इनको पाइपलाइन में लेके आए और लेके आने के बाद में ये हमेशा कहते हैं कि कांग्रेस बीजेपी आ जाएगी तो हमारी योजनाएं बंद कर देगी। भैया योजना तो आपने बंद की है, जनता के साथ में धोखा तो आपने किया है। और Bagru Vidhansabha क्षेत्र के अंदर एक काम ये गिना दे ऐसा जो पब्लिक हित से जुड़ा हुआ, इन्होंने जोड़ना नहीं तोड़ने का काम किया। बड़ा हॉस्पिटल हम लेके आए, हॉस्पिटल बने, हम इसके पक्ष में, मगर जो नगर पालिका में हॉस्पिटल चालू है उसका कहीं ना कहीं उसको शिफ्टिंग कर दिया गया। कस्बे का बीस हज़ार जगह लोग एक जगह रहते हैं, बीसलपुर योजना को तोड़ने का काम किया। तो ऐसी कोई इनके पास में विजन नहीं। धार्मिक नगरी गोनेर जगदीश महाराज का मंदिर था, इतने बड़ा काम था वहाँ पे, डेढ़ सौ करोड़ का प्रोजेक्ट भारतीय जनता पार्टी की सरकार में हम लेके आए थे और यूं देखे कि उसमें एक ईंट लगाने का काम इन्होंने नहीं किया। इन सभी मुद्दों के माध्यम से भारतीय जनता पार्टी गांव ढाणी गरीब के पास में जाएगी, इस विजन को पूरा करेगी। सरकार के माध्यम से एक ऐसा मजबूत विजन जो पब्लिक के प्रत्येक व्यक्ति को भाता है उसको पूरा करते हुए हम फिर से सरकार के अंदर आएंगे। भूतों भविष्य से ऐसी सरकार अब की बार Rajasthan के अंदर बनेगी। और जो कांग्रेस का दावा है ये केवल खोखले दावे है जो आप लोगों ने भी देखा। फ्री सामग्री दे दी तो उस सामग्री की क्या पोजीशन थी, केवल बड़े बुजुर्गों को लाइन में लगा दिया तो उनकी क्या पोजीशन थी। तो ये जो इनके दावे ये बिल्कुल खोखले दावे, मेरे को किसी प्रकार का कोई दम इनमें लगता नहीं है। ऐसा नहीं कि हम बगरू ही नहीं, पूरे जयपुर पूरे Rajasthan के अंदर भारतीय जनता पार्टी की अच्छी लहर है, मजबूती के साथ में चुनाव भी जीतेंगे, मजबूती के साथ में सरकार भी बनाएंगे।
हमारा एक Kailash Verma जी से एक सवाल करना है, जिस तरह से देखा गया कि कई ऐसे कार्यक्रम हुए, आप वसुंधरा राजे जी के साथ थे, वो आपके साथ सीट पे बैठी हैं और आप ड्राइविंग भी किए हैं, तो उनको लेके आप क्या कहना चाहेंगे Rajasthan के बारे में?
देखिए, वसुंधरा जी भारतीय जनता पार्टी की राष्ट्रीय उपाध्यक्ष, दो बार Rajasthan की सीएम रही है, बड़ी नेता है हमारी। और तेरह से अठारह में हम जब उनके साथ में काम कर रहे थे, उनके साथ में निष्ठा है, पहले भी थी, आगे भी है। और पार्टी की जहाँ पे बात आती है, पार्टी का विज़न लेके वसुंधरा जी कहीं गई तो हमने उनके साथ में ड्राइविंग भी की, उनके साथ भी रहे। जो व्यक्ति सरकार के माध्यम से रहता है तो एक मन की भी बात रहती है, मगर वसुंधरा जी का भी विजन एक ही है कि भारतीय जनता पार्टी सशक्त बने, भारतीय जनता पार्टी मजबूत बने, भारतीय जनता पार्टी का वो हर सपना साकार हो जो मोदी जी ने देखा है, भारतीय जनता पार्टी का वो हर सपना Rajasthan के अंदर साकार हो जो श्रद्धेय भैरू सिंह जी ने देखा था, पंडित दीनदयाल जी ने देखा था। इन सभी विजन को लेके जो कार्य किया उसमें कहीं ना कहीं वसुंधरा जी की बड़ी निष्ठा थी, निष्ठा से ही हम जुड़े थे और उसी निष्ठा को लेके हम अनवरत आगे बढ़ते रहे, जिसमें सिर्फ और सिर्फ भारतीय जनता पार्टी की योजनाएं गांव गरीब किसान तक पहुंचे, उसमें उनका विजन था और उसी विजन के लिए हमने काम किया।
और कई ऐसे विधानसभा क्षेत्र हैं जो आपस में अंदरूनिया कलह वो सामने उभर के आ रहे हैं, वो आप किस रूप में देख रहे हैं? या झोटवाड़ा की बात करें या किसी अन्य विधानसभा की बात किया जाए तो आप किस रूप में देख रहे हैं?
देखिए, लोकतंत्र है और लोकतंत्र में टिकट एक व्यक्ति को मिलता है और उसके बाद में लोकतंत्र के अंदर हालांकि चुनाव लड़ने का भी सबको अधिकार है, मगर भारतीय जनता पार्टी एक बहुत बड़ा दल है, दल से बड़ा कोई नहीं। प्रधानमंत्री जी ने भी कहा हमारी पार्टी का एक परिवार बहुत बड़ा परिवार है और जब शादी ब्याह मनता है तो उससे पहले बहुत सारी चीज़ें होती है, ऊपर नीचे होती है, मगर भारतीय जनता पार्टी का सक्षम कार्यकर्ता इन सभी चीज़ों को समय रहते हुए कंट्रोल में कर लेता है। सब हमारे ही लोग हैं, हम बैठ के और राजी खुशी हमारे मन से तन से हर चीज़ से मैनेज करेंगे और मैनेज करते हुए ऐसा नहीं बगरू, मैंने पहले भी बोला, जयपुर Rajasthan के अंदर कमल खिलाएंगे, जिसमें झोटवाड़ा भी होगा, जिसमें और विधानसभाएं सीट भी होगी।
बिल्कुल, मेरा एक लास्ट सवाल है, आपका ऐसा क्या विजन होगा, कौन सा ऐसा काम अपने बगरू क्षेत्र में करने को पहला प्राथमिकता मानेंगे?
देखिए, Bagru Vidhansabha क्षेत्र के अंदर मैंने पहले भी कहा, गोनेर जगदीश महाराज का मंदिर, गोनेर रोड, लुणियावास, आगरा रोड, पालड़ी मीणा, खोना गोरियान, खोरी, रोपाड़ा, वाटिका, गोनेर, रिंग रोड, बगरू, इस मछली पीपली, इससे सटा हुआ जो एरिया है, इस एरिया के अंदर मैंने भी कहा इस एरिया में सबसे बड़ी बात है पानी की। इस पानी के काम को हम पूरा करते हुए जो सेकंड फेज था, एक हज़ार रुपये की घोषणा थी भारतीय जनता पार्टी के राज के अंदर जब वसुंधरा जी की सरकार थी, इस एक हज़ार की घोषणा को केवल सरकार, कांग्रेस की सरकार ने रोका, पानी लोगों तक नहीं पहुंच पाया, उसको हम पूरा करेंगे। जो इन्होंने तो केवल और केवल झूठे आलरे दिए कॉलेज के नाम के ऊपर, एसडीएम दफ्तर के नाम के ऊपर, हॉस्पिटल के नाम के ऊपर, रिंग रोड के नाम के ऊपर और बगरू के अंदर सीवरेज के नाम के ऊपर, इन सभी जो मुद्दे थे ये भारतीय जनता पार्टी के मुद्दे थे और इन मुद्दों को भारतीय जनता पार्टी ही पूरा करेगी। और हमारी प्राथमिकता जो हमारा घोषणा पत्र होगा, जो शीर्ष नेतृत्व का घोषणा पत्र होगा, वो पूरे प्रदेश के लिए होगा। उस प्रदेश के लिए बगरू के लिए क्या निकलेगा उसमें हमारा घोषणा पत्र हम इंक्लूड करके गांव गरीब किसान तक पहुंचाएंगे। मगर ये हमारे पानी, बिजली, शिक्षा, चिकित्सा, ये हमारे अभिन्न मुद्दे होंगे जो आज से नहीं है, ये तेरह से चलते आ रहे हैं और इनको पूरा करने के लिए कहीं ना कहीं हम पूरी तरीके से दम लगा देंगे।
बिल्कुल, ये Kailash Verma जी से Bagru Vidhansabha क्षेत्र से अब ये देखने को मिलेगा कि आने वाले समय कांग्रेस से कौन सा कैंडिडेट होगा, फिर उसके बाद बताएंगे। कृष्ण कुमार शर्मा के साथ हरनाम सिंह, पंजाब केसरी, जयपुर।